हे गाईज वेलकम अबर यूटूब चैनल इस्टडी भी देव भूमी फ्रेंस आज हम उत्राखंड जीके में देखेंगे उत्राखंड के प्रहुक के लिए और वो भी ट्रिक के साथ ये एक ऐसा टॉपिक है गाईज जिसमें से आपको एक नाएक कॉश्चन देखने को मिल ही की जाता है यह इस पेसल कनिस साहिक के लिए हैं जिसका एक्जाम जो है सिप्तेंबर 2020 में जो है प्रस्ताबीत है तो काफी मोस्ट इंपोर्डेंट वीडियो है गाईज वीडियो को पूरा देखें और अभी तक आपने वारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जो है ग्रीक काफी डिपेट गुंष्री तो आपकी अंसर पूर में होगा ठीक है इसका जो निर्मान ऑफो कराया था वो बीष्म चंदने कराया था जो चंद्वनसी राजा थे ठीक है तो इसने आपने याद रखना है ठीक है खगमरा किला जो है कहां पे है ये अलमोडा में इसका निर्माड किसने कराया था भीसम चंद ने और भीसम चंद जो है ये चंदवन्स के राजा थे अगला है लालमंडी किला देकि लालमंडी किला भी जो है ये अलमोडा मे पूछेगा तो पल्टनबजार स्थित छाबनी के भीतर रही है जयसे छाबनी है तो उसी के भीतर है किला है और किसने पांद यहां तो यहां से यहां से यह आता है लालमंडी किला को जो है फॉर्ड मोहरा नाम से भी जानते हैं ठीक है इसको अन्य नाम जो है फॉर्ड मोहरा है ठीक है तो ये आप ये फैक्ट जरूर याद रखेंगे अगला है मला महल किला ठीक है मला महल किला ये भी अलमुडा में ही इस्तित है ये किला जो है अलमुडा सेर के मद्धे में इस्तित है ठीक है मला महल किला जो है ये अलमुडा के मद्धे में इस्तित है इसका निर्मान भी जो है कल्यान चंद नहीं कराया था तो मल्ला महल कहां पर है अलमोडा में और ये खाशकर अलमोडा सहर के मद्धे में इस्तित है निर्मार किसे ने करा आता है इसका कल्यार चंदने अब देख लिए इसकी ट्रीक देख लिए एक वाट ट्रीक ठीक है ट्रीक काफी most important होती है अगर आपने एक वाट ट्रीक सीख ल खाला से आता है लालमंडी किला खा से आता है खगमरा किला और मल्ला से आता है मल्ला महल किला तो नो लाक मल्ला किला कहां पर है अलमोडा में ये सभी कहां पर हैं अलमोडा में इस्तित है अब देखिए नैथा किला का निर्मार जो है गोर्खा काली ने ठीक है लालमंडी कि जो निर्मार किया था कल्यार चन्द ने हैं तो यह गार त्रिक आप देख लेंगे और रयें तो आपको यह डोजाएंyes tic है और इनके जो निर्माड करता है मनला महल के कौन है कलियांड चंद कखमरा कि लाके भीष्मिचंद लालवंडी किला के कल्याड चंद और नेथ्रा किला के हैं यह गोड़ खकालील ठीक है चलिए अगला देख लेते हैं राजबुंगा किला ठीक है काफी पूछा भी जाता है राजबुंगा किला ठीक है राजबुंगा जो किला है ये चंपाबत में हैं कहां पर है ये चंपाबत में है और इसका निर्माड जो कराया था राजा सौम चंद ने कराया था ये भी चंद बंस ने इसका निर्माड करा तो इससे पांच किलो मीटर की दूरी पर खड़ी चड़ाई पर नेथला देवी मंदिर की निकट कीने है लाकिला इस्तित है तो यहां से दो कोशन बन जाते हैं कि नैतरा देवी मंदिर कहां पर है और नैतरा देवी किला किस मंदिरी के पास है तो दोनों फैक्ट आपने याद रखने है नैतरा किला जो है ये गोर्खा कालीन है ठीक है इसको इसका जो निर्मान कराया था वो गोर्खोंने कराया था उस उसके बारला आता है सिर्मोही किला तो बारण सुर्डिया के बारला सूर्ड किला तो ये कहां पर हैं धिक है दूरी में धौुता है धुक्न स्थानी भासा में मारकोट कहा जाता है बार असूरक किला को मारकोट कहा जाता है अब बात करेंगे हैं यह किस मारक प्र हिस्तित है तो लहा घाट देवी-धोरण मारक पर बारा सूरकिला स्तित है साथ किलोमेटर की दूरी पर एक उची सी चोटी पर जो है ये इस्तित है अब देखिए बारा सुर किले की बात करें इसकी लंबाई और चोड़ाई की तो ये बारा सुर किला इस तरह से मान सकते हैं आप तो इसकी जो लंबाई है ये असी मीटर है ठीक है इसकी लंबाई कितन में हैं और इसका जो निर्मान कराया था राजा गोरिल ने कराया था इसको याद रखेंगे गोला और राजा गोरिल तो इससे आपको यह याद हो जाएगा अब इसके ट्रिक देख लीजिए जो चंपावत में जितने भी किले हैं गाई उसके ट्रिक देख लीजिए एक बार चंपावत के राजा ने सिवा को गोला दिया तो देखिए एंसे चंपावत से चंपावत आ जाएगा हमारा राजबूंगा सी से शिर्मोही किला बात से बाड़ासूर और गोला से आझाने याद नहीं है कि चंपावत के राजा ने सिवा को गोला दिया ठीक है तो राजबुंगा सिर्मोही बाड़ा सुर्किला और गोला चोड तो गाइज यह थे उत्रागन के प्रुमक किलों की कुछ ट्रिक जहां से आपको एक नंबर का कोश्चन देखने को मिल जाता है काईज शेयर जो है नहीं करते हैं अपने वर्टसप पे अपने ट्यूटर एकाउंट पर या जो भी आपका फेस्बूक जो एकाउंट उस पर वीडियो को शेयर नहीं करते हैं चलिए गाइस मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में